अर्विन केजडिवाल के बयान पर दरसल BGP प्रेस कॉंफरेंस कर रहे हैं, संबित पात्रा को सुनते हैं, क्या कुछ हो कह रहे हैं? किस प्रकार का यूटर्न ले रहे हैं? आज किस प्रकार का ढोंग कर रहे हैं? यह भी हम देख रहे हैं. ये अर्विन केश जिवाल जी वही वेखती हैं जिनोंने विगत वर्षों में कहा था कि जहां राम मंदिर बन रहा है जहां भव्य राम मंदिर बन रहा है वहां राम मंदिर नहीं बनना चाहिए वहां तो अस्पताल बनना चाहिए अर्विन केज़िवाल जी की वो वीडियो भी है जनता उस वीडियो को देखे जिसमें केज़िवाल जी कह रहे थे कि मैं तो किसी भी कीमत पे उस राम मंदिर में अराधना करने पूजा करने नहीं जाओंगा क्योंकि उस राम मंदिर में पूजा जो है वो भगवान प्राक्त नहीं करेंगे भगवान स्विकार नहीं करेंगे उन्होंने अपने दादी के विशह में भी कहा था कि दादी बहुत नराज थी कि वहां राम मंदिर बना था और आज आप सोचिए कि किस प्रकार से अर्विंद केज्रिवाल जी ने U-Turn लिया है ये वही अर्विंद केज्रिवाल जी है जिनके बहुत सरे मीन जिनके बहुत सरे हिंदू विरोधी फोटो प्रसिद्ध है उनके ट्वीट में लक्ष्मी गनेश जी की पूजा कभी भी दीवाली के अवसर पर या वैसे भी स्वस्तिक चिन्न के बिना पूर्ण नहीं होती है दिवाली में जब हम दिवाली मनाते हैं तो स्वस्तिक चिन्न बनाते हैं स्वस्तिक चिन्न को अंकित करते हैं तब जाके ये पूजा पूर्ण होती है इसी स्वस्तिक चिन्न को जाडू से मारने का काम इसी स्वस्तिक चिन्न के उपर जाडू चलाने का काम और स्वस्तिक चिन्न के उपर हसने का काम अर्विंद के जिवाल जी ने ट्वीट के माध्यम से किया था वह ट्वीट भी आज जनता जनारदन के सामने मौजूद है पब्लिक दोमेन में आप देखे वही अर्विंद के जिवाल जी आज भक्त बनने की कोशिश कर रहे है ये वही अर्विंद के जिवाल जी है जिनके एक मंत्री राजेंद्र पाल गौतम जी ने आज से चंद हफ्तों पहले मा लक्ष्मी और गनेश जी के लिए जिस प्रकार की भद्धी बाते कही जी जिस प्रकार से हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ कहा था उपहास किया था उन्हें गाली देने का काम किया था के जिवाल जी आज वो एमेले आपके यहां अभी भी बने हुए आपने उन्हें पार्टी से बर्खास्त नहीं किया है केवल और केवल दिखाने के भगवान स्षी गनेश के खिलाफ उन्होंने टिपपणी की थी इतना ही नहीं ताहीर हुसैन और ऐसे अनेकों नेता हैं अर्विंद केजरिवाल जी के किटी में अर्विंद केजरिवाल जी की पाटी में जिनके कारण पचासियों लोगों को मौत के घाट उतारा गया नरसंगहारो इसके रचेता थे ताहिर हुसेन आज भी जेल के सलाकों के पीछे बंद है और अचानक अर्विन केजरिवाल यहां पर स्वांग रचाने का काम कर रही बंधों याद करिए यह वही अर्विन केजरिवाल हैं जिन्होंने सदन के अंदर कश्मीरी पंडितों के नर का कश्मीरी पंडित का नरसंगहार नहीं किया कश्मीरी पंडितों को दिल्ली में नौकरी देने से इंकार करने वाले अर्विन केजरिवाल आज अचानक जो हिंदू बनने की चेश्टा कर रहे हैं ये यू टर्न की पराकाष्टा है अगर सही मायने में देखा जाए तो केजरिवाल जी आप जब दिवाली की पूजा कर रहे थे ना तो मा लक्षमी भी और भगवान श्री गनेश भी ये जो आपने एक साइस पॉलिसी में पैसा मारा है आपके भाई आपके साथी मनीश शिशोदिया ने जिस प्रकार मोटा माल शराब माफिया के माध्यम से कमाया है भगवान कभी माफ नहीं करेगी मा लक्षमी कभी माफ नहीं करेगी इस प्रकार जो शराब में घुटाले करते हैं और हिंदुस्तान का सवाल है अर्विंद के ज्रिवाल जी इसमें तो कोई शक नहीं कि हिंदुस्तान के उपर भारत के उपर मा लक्ष्मी और प्रभूश्री गनेश का महादेव और राम का आशिरवाद है तभी तो जो हिंदुस्तान आर्थिक रूप से ग्यारहवे स्थान पे आज से एक दशक पहले आज वही हिंदुस्तान पूरे विश्व में पाँचवे नमबर की अर्थ शक्ती है पाँचवे नमबर की एकोनमी है तो देए इंडिया स्थाल इन वर्ल ओर और अवेकोनमी तुदेए इंडिया is not the leading economic country today's India growth rate shows a bright spot in the world economic forum और केवल राजनेता ही नहीं कह रहे है अगर सही मायने में देखा जाए तो विश्व पतल कह रही है कि विश्व भी अगर recession में चला जाए और संभावना है कि विश्व recession में चला जाए global recession हो जाए किन्तु लक्ष्मी और गनेश जी की कृपा और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के उपर जो इनकी कृपा है और उनका जो परिश्रम है उसके कारण भारत वर्ष कभी भी रेशेशन में नहीं जाएगा निरंतर अपने परिश्रम के कारण निरंतर अपने साधना के कारण कहानी दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि जिस प्रकार से आपने advertisement policy चलाया है यह उचित नहीं है आठ लाक रुपे का spray बनाते हैं पूसा इंस्टिट्यूट में और 24 करोड रुपे उप स्प्रे के advertisement में खर्चा करते हैं उसके प्रचार प्रशार में खर्च करते हैं और आप ठीकरा लक्ष्मी गनेश जी पर फोड़ देते हैं कि हमारे देश पर मा के आशिरवाद नहीं है मा का आशिरवाद सदेव था है और रहेगा अपनी नियत को ठीक करना होगा कहीं न कहीं कम काम और जादा दिखावा जादा यह जो अर्थ नीति आपने अपनाया है के जिवाल जी इसे आपको ठीक करना होगा बहुत बहुत धन्यवाद कोई प्रश्न हो तो पूछे कोई बात नहीं यह उनके पार्टी का आंतरिक विशय है करगे जी आज यह कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने है मगर आज भी हमने तस्वीरों में देखा एक तरफ सोनिया जी और एक तरफ राहूल गांधी जी बैठे थे खड़गे जी had no leeway दोनों तरफ परिवार बैठा हुआ है और है तो उनका आंतरिक विशय है मगर मैं तो इस पे कोई टिपणी करना नहीं चाहूँगा मगर खड़गे जी ने तो खुद ही कहा था कि अगर हम बकराईद में बचेंगे तो हम मुहर्रम में नाचेंगे तो अब देखते हैं हिमाचल और गुजरात के चुनाव आ रहे हैं कहीं ऐसा तो नहीं है कि कांग्रेस पार्टी को बली का बकरा गुजरात और हिमाचल के